ओढ़नी ओढ़ के यार ये दिल परदेसी हो गया।
अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि कौन सी एक ऐसी मूवी है जिसको देख के उसको सबसे ज़्यादा लोगों ने फॉलो करा है, उसकी हेयर स्टाइल को फॉलो करा है, तो आप सभी के दिल और मन और माइंड सब जगह एक ही चीज़ आएगी, वो है तेरे नाम। मतलब जो सलमान भाई की जो मूवी है उसकी जो हेयर स्टाइल है वो इतनी ज़्यादा लोगों ने कॉपी करी थी और आज भी आपको ऐसे ढेर सारे बंदे मिल जाएंगे जो तेरे नाम वाली जो हेयर स्टाइल है वो रखती हैं। बेसिकली उनकी मूवी के आने के बाद ही ये जो हेयर स्टाइल है वो इतनी ज़्यादा ट्रेंड करी थी। तो चलिए अभी मैं आता हूँ बैक टू पॉइंट की आज मैं आपको क्या दिखाने वाला हूँ। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग तेरे नाम मूवी के अंदर एक गाना था, ओढ़नी ओढ़ के नाचूं ओढ़नी, तो उस गाने की shooting location आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। बेसिकली वो जो गाना है वो दो shooting location के ऊपर शूट हुआ था। तो जो सबसे पहली जो shooting location है वो है ये। अभी मैं आया हूँ मेहरानगढ़ फोर्ट jodhpur के अंदर। इसी किले के अंदर उस गाने के कुछ जो सीन है वो शूट करे गए थे और कुछ जो सीन है वो दूसरी जगह के ऊपर शूट करे गए थे और कुछ जो सीन है वो तीसरी जगह के ऊपर भी शूट करे गए थे। तो तीसरी जगह पे तो मैं आपको नहीं लेके जाने वाला हूँ आज। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग सिर्फ दो ही shooting location को कवर करेंगे। तो अभी चलते हैं मेहरानगढ़ फोर्ट के अंदर और आपको मैं दिखाता हूँ कि वहाँ पर कौन कौन से जो सीन है वो कैसे कैसे शूट करे गए थे। तो दोस्तों ये है मेहरानगढ़ फोर्ट का बाहर का हिस्सा। बाहर से जो फोर्ट है वो कुछ ऐसा दिखता है। तो चलिए अभी मैं आपको अंदर लेके चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इस फोर्ट के अंदर कौन कौन सी जो मूवी है वो शूट हो चुकी है।
मारे ही बीड़ा में, ओ मारे ही बीड़ा में ले गई रे कटार मुरुड़ा आंसू बोलो।
अभी मैं पहुँच चुका हूँ अंदर की साइड और पहला जो सीन है तेरे नाम मूवी का उस गाने का वो यहाँ से शूट करा गया था। तो जब भी जो गाना स्टार्ट होता है तो सबसे पहले एक ऐसे कैमरा एंगल दिखाया जाता है जिसमें ये जो सामने वाला आप पोर्शन देख सकते हो, ये वाला, इसके अंदर वो जो एक्ट्रेस है वो डांस करती है। यहाँ पर आप सीन टू सीन मैच करके देख सकते हो। ऐसा करके कुछ लिया गया था, थोड़ा सा बड़ा फ्रेम लिया गया था। और ये वाला आप देख सकते हो कुछ ऐसा है।
और फिर आगे के जो सीन हैं, आप ये वाला जो सामने वाली जो ये तोप देख सकते हो, उसके साथ भी एक जो सीन है वो लिया गया था। तो मैं चलिए आपको यहीं से दिखा देता हूँ। तो वहाँ वो जो क्रेन है वहाँ कैमरा लगाया गया था और इधर की साइड से ये पीछे का पूरा जो फोर्ट का जो एरिया है वो लिया गया था, लेकिन वहाँ जाना अलाउ नहीं है। तो मैं अभी आपको यहीं से बता देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट के साथ मैच करके देख लीजिए। ये वाला जो सीन है वो यहाँ से शूट करा गया था और कुछ जो सीन है वो फिर आगे शूट करे गए थे। तो चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। फिर एक जो गेट वाला जो सीन है वो यहाँ से लिया गया था, ये वाला वो गेट होता है, तो उसमें आप देख सकते हो इस वाले गेट के यहाँ पर एक सीन शूट करा गया था, जिसमें बैकग्राउंड में अपने को ये वाला और फिर ये वाला स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। और कॉर्नर में पता नहीं, लेकिन आज यहाँ पे क्राउड थोड़ा ज़्यादा ही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ सीन के अंदर आपको ये वाली भी देखने को मिलती है, फिर ये वाला पोर्शन देखने को मिलता है और ये वाला देखने को मिलता है। आप स्क्रीनशॉट के साथ मैच करके देख लीजिए। और ये वाला वो गेट होता है। और फिर कुछ जो सीन है वो तोप वाले वो आगे शूट करे गए थे। तो चलिए मैं आपको वहाँ पे भी लेके चलता हूँ। तो अभी मैं आपको जो सीन बता रहा था वो वाला जो सीन है वो वहाँ से लिया गया था, सामने से उस वाली जगह के ऊपर से, और उसमें अपने को ये वाला पूरा का पूरा जो एरिया है वो वहाँ से देखने को मिलता है। तो अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर जो सीन आ रहा है वो वाला जो सीन है वो वहाँ के कैमरा एंगल से शूट करा गया था, लेकिन वहाँ जाना अलाउ नहीं है तो मैं आपको नहीं बता पाऊँगा। और फिर कुछ जो सीन है वो जो तोप के साथ वो वाले जो सीन है वो आगे शूट करे गए थे। तो चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ।
तो उस सॉन्ग के अंदर सबसे पहले सलमान भाई को एक तोप के साथ दिखाया जाता है। तो आप ये वाली तोप मान लीजिए इसको, और फिर यहाँ से पूरा का पूरा आप देख लीजिए सबसे पहले तो। फिर इस वाले पूरे के पूरे एरिए के अंदर यहाँ ऊपर के कैमरा एंगल से ये वाले जो सीन अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं ये आपको देखने को मिलते हैं। और कुछ कुछ सीन के अंदर आप देख सकते हो ये वाली जो रेलिंग लगी हुई है ये बेसिकली प्रोटेक्ट करने के लिए कि कोई वहाँ पे अंदर ना गिर जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको दो दिख रही होगी, एक और फिर दूसरी। ये आपको स्क्रीनशॉट के अंदर भी दो ही देखने को मिलती है। कुछ जो सीन है वो अंदर शूट करे गए थे, तो चलिए मैं आपको वहाँ पे लेके चलता हूँ। तो दोस्तों फिर कुछ जो सीन है वो ओढ़नी ओढ़ के नाचूँ उस गाने के यहाँ पर भी शूट करे गए थे। तो यहाँ पर अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर जो स्क्रीनशॉट आ रहा है वो इसी जगह के ऊपर लिया गया था। इसी जगह के ऊपर बीच में जो वो मैम है वो डांस करती है, और फिर एक जो कैमरा एंगल है वो ऐसे घूमते हुए ऐसे दिखाया गया था। कुछ कुछ सीन के अंदर अपने को ये जो गेट है वो भी देखने को मिलते हैं। आप देख सकते हो ये वाले गेट देखने को मिलते हैं। और इसी जगह के ऊपर वो जो सीन है वो शूट करा गया था, और कुछ जो सीन है वो उसके अंदर भी शूट करे गए थे। तो मैं आपको अंदर से भी दिखाऊंगा। तो आप देख लीजिए ये वाला पूरा का पूरा वो एरिया होता है। तो चलिए मैं अभी आपको अंदर लेके चलता हूँ और अंदर से दिखाता हूँ कि अंदर कौन कौन से जो सीन है वो शूट करे गए थे। एक सीन यहाँ से भी लिया गया था जिसमें अपने को आउटसाइड का जो स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलता है। थोड़ा सा मैं आपको वाइड एंगल से दिखाता हूँ। तो कुछ जो सीन है वो फिर यहाँ पे लिए गए थे। अभी यहाँ पर अलाउ नहीं है अंदर जाना, लेकिन वो जो सीन है वो इस वाले जगह के ऊपर शूट करे गए थे। आप ये वाला देख सकते हो, ये वाला एक गेट खुला हुआ था और अपने को साइड में ये जो दो गेट है वो दिखते हैं, और पीछे का ये वाला स्ट्रक्चर भी देख सकते हो, वो अपने को बैकग्राउंड में दिखता है। तो चलिए मैं आपको एक बार थोड़ा सा इधर से दिखाता हूँ।
ये लग रहा है कि मैं फोटो खिंचाने तो यही है।
तो आप देख सकते हो यहाँ से लिया गया था। और फिर एक जो सीन है वो फुल वाइड एंगल भी लिया गया था, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो एक फुल शॉट ऐसे लिया गया था, लेकिन अभी आगे जाना तो अलाउ नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक जो सीन है वो कुछ ऐसे लिया गया था। और एक सीन के अंदर अपने को ऊपर का ये जो सीलिंग है वो भी देखने को मिलती है और सिर्फ 3 गेट देखने को मिलते हैं। तो इसको भी आप स्क्रीनशॉट के साथ मैच करके देख सकते हो। और ये पूरा का पूरा कुछ ऐसा है। तो दोस्तों अभी मैं उस सेकंड shooting location के ऊपर पहुंच चुका हूं, जिस location के ऊपर ओढ़नी ओढ़ के नाचूं उस गाने का कुछ जो सीन है वो शूट करे गए थे। तो यहाँ पर आप मेरे पीछे देख सकते हो कितनी खूबसूरत खूबसूरत छतरियाँ हैं। और इन जो छतरियों का जो नाम है, इस एरिया का जो नाम है वो है पंचकुला की छतरियाँ और ये लगभग jodhpur से 15 से 20 किलोमीटर दूर है। तो चलिए मैं अभी आपको यहाँ पर सीन टू सीन कंपैरिजन करके बताता हूँ। तो एक जो सीन है वो यहाँ पर शूट करा गया था, जिसमें जो राधे की जो गर्लफ्रेंड होती है वो डांस करती हुआ है। तो वो वाला जो सीन है, एक जो सीन है वो इस वाली जगह के ऊपर शूट करा गया था। तो चलिए मैं अभी आपको डिटेल में बताता हूँ, क्योंकि अपना जो काम है वो है डिटेल वाला। और यार मेरे को ये सच्ची में इन छतरियों से बहुत ही ज़्यादा प्यार हो गया है, ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक जो सीन है वो इस वाली जगह के ऊपर शूट करा गया था। इस वाली छतरी के बीच के अंदर ही जो है वो डांस करती है हीरोइन। तो यहाँ पर आप सीन टू सीन मैच करके देख सकते हो। और कुछ जो सीन है वो यहाँ पर भी आगे शूट करे गए थे इनके अंदर। तो चलिए मैं अभी आपको वो भी सीन टू सीन कंपैरिजन करके बताता हूँ। उस सॉन्ग के कुछ जो सीन हैं वो इधर के साइड भी शूट करे गए थे, तो चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। और यहाँ पर मेरे को ऐसा ही लग रहा है कि सिर्फ मैं ही हूँ, नहीं है इधर की साइड भी कुछ भाई लोग हैं बहुत सारे, और ये लोग भी फ़ोटोशूट वगैरह कर रहे हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक जो सीन है वो यहाँ पर कुछ लिया गया था। तो चलिए मैं आपको सीन टू सीन कंपैरिजन करके बताता हूँ। फिर कुछ जो सीन है वो इस वाली छतरी के अंदर शूट करे गए थे। तो चलिए मैं अभी आपको ऊपर से दिखाता हूँ जिसके अंदर कैसे कैसे जो सीन है वो शूट करे गए थे। तो मैं यहाँ पर सब सीनों को कवर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये सब की सब छतरियाँ सेम ही हैं और मेरे को नहीं पता कि मैं कौन सी में जा सकता हूँ, लेकिन कुछ कुछ ऐसे प्रूफ मेरे को तो पता चल रहे हैं कि यही वो छतरी है। तो मैं आपको वही वही सिर्फ छतरियाँ बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक सीन के अंदर यहाँ पर इस वाली छतरी के बीच के अंदर जो salman khan सर है वो डांस करते हैं और एक जो कैमरा एंगल है वो ऐसे घूमते हुए जाता है, ऐसे घूमते हुए एक कैमरा एंगल लेते हैं ऐसे करके। और अपने को बैकग्राउंड में जो है कुछ सीन के अंदर अपने को ये वाली जो है, ये वाली जो सामने वाली जो छतरी है वो देखने को मिलती है। तो इससे अपने को पता चलता है कि यही वो छतरी है। और यहाँ पर आप ये वाले जो पिलर है उसकी डिज़ाइन भी मैच करके देख सकते हो कुछ कुछ सीन के अंदर, वो भी आपको सेम देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आप ये देख लीजिए, और ये ऊपर से कुछ ऐसी दिखती है। और यहाँ से सनसेट होता है तो कितना ही प्यारा लगता है। और ये पूरी की पूरी ऐसा कुछ है यहाँ से। और ये वाली वो छतरी। तो दोस्तों बाकी तो ओवरऑल ये छतरियाँ सेम ही है सब, तो मेरे को नहीं लगता कि मेरे को आपको हर एक एक सीन मिला के दिखाने की ज़रूरत है क्योंकि आप लोग को अभी तो समझ आ ही गया होगा। सो आप देख लीजिए ये पूरा का पूरा ओवरऑल बहुत ही खूबसूरत है। आप अगर यहाँ पे आने का ट्राई करो तो अकेले मत आइएगा, ग्रुप के साथ आइएगा, ये मेरा पर्सनल सजेशन है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।